Hello friends, welcome to seekhsha। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, अप्रोचेस डिस्कस कर रहे हैं industrial relations and labour law की। Alright, we have already discussed your Dunlop's approach, ठीक है, तो वो इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं एंड उसका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो वो वीडियो भी ज़रूर देख लेना। एंड अप्रोचेज ऐसे ही करेंगे, एक एक दो दो अप्रोचेज हर वीडियो में करेंगे ताकि ज़्यादा लंबे वीडियोज़ ना बने। एंड, uh, ऑक्सफोर्ड अप्रोच और इंडस्ट्रियल सोशियोलॉजी अप्रोच जो है हमारे इस पर्टिकुलर लेक्चर का टारगेट रहेगा। एमसीक्यू कोर्सेज आप परचेज कर सकते हो, जो आपके 500 प्लस एमसीक्यू कोर्सेज हैं लॉ, गैप और सोशल सिक्योरिटी के। You just have to go on to the website. Combo course भी आप परचेज कर सकते हैं। एंड करेंटली आपका जो है इसके ऊपर 50% ऑफ चल रहा है टिल फिफ्थ ऑफ जुलाई। तो you just have to use the code sale fifty, S A L E fifty. All right, so अगर आप, अ, प्लान कर रहे हो तो कर, अ, सकते हो। और इसमें एक आपका फ्री टेस्ट भी अवेलेबल है वेबसाइट पर, वो भी आप जा करके ट्राई कर सकते हैं। ऑल राइट, कोई भी डाउट हो तो व्हाट्सएप कीजिए nine zero four one two double four six eight nine पर, या फिर मेल कीजिए shikshit at the rate Gmail dot com पर, या फिर कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जो है वो पोस्ट कर दीजिए। चलिए सो स्टार्ट करेंगे ऑक्सफोर्ड अप्रोच से। ऑक्सफोर्ड अप्रोच को थोड़ा सा समझना कई बार कॉम्प्लेक्स हो जाता है because, अ, किताबों के अंदर जो लैंग्वेज यूज़ की गई है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है, लेकिन इसको सिंप्लीफाइड वे में समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले तो इस अप्रोच में इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम को किस तरह से स्टडी किया जाता है as a institute of job regulation. Institution of job regulation का क्या मतलब हो गया? बेसिकली इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम को ऑक्सफोर्ड अप्रोच क्या कह रही है कि किसी भी इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम की जब हम बात कर रहे हैं तब हम वहां पर बात कर रहे हैं कि जो वर्कर है या जो एम्प्लॉयर्स हैं उनके बीच में जो जॉब से रिलेटेड रेगुलेशंस हैं, okay, now these job related regulations can be various. उसके अंदर, अ, जॉब से रिलेटेड जो वर्किंग, अ, आवर्स हैं या जो रूल्स हैं वर्किंग के, या फिर, अ, जो आपके डिसिप्लिनरी, अ, रूल्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के, सैलरी के नॉर्म्स हैं, तो वो सारे के सारे आपके जॉब रेगुलेशंस आ जाते हैं। तो ऑक्सफोर्ड अ, जो अप्रोच है वो बेसिकली क्या कहती है कि कोई भी जो इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम है वो इन जॉब से रिलेटेड जो लॉज हैं, जो रूल्स हैं, उनको रेगुलेट करने के ऊपर काम करता है, ठीक है। और जो मेन एक्सपोनेंट है आपके ऑक्सफोर्ड अप्रोच के, his name is Flinders. All right, and according to, uh, Flinders, every business enterprise is a social system of production and distribution. कोई भी बिजनेस एंटरप्राइज है तो वो क्या है बेसिकली, वो एक सोशल सिस्टम है। और वो सोशल सिस्टम किस चीज़ का काम कर रहा है, वो या तो कुछ चीज़ प्रोड्यूस कर रहा है या अल्टीमेटली जो रिसोर्सेज है उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। ऑल राइट, और इस प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के सिस्टम में जो रिलेशनशिप है वो स्ट्रक्चर्ड है, हायरार्की में रिलेशनशिप है, मैनेजर्स हैं, वर्कर्स हैं, फिर, अ, वेज अर्नर्स हैं, तो पूरे का पूरा एक पैटर्न बना हुआ है, एक रिलेशनशिप बना हुआ है इस प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन के सिस्टम में।
अब जो ये इंस्टीट्यूशन ऑफ जॉब रेगुलेशन है, इसमें दो चीजें आ गई, एक आ गया इंटरनल और एक आ गया external. Internal industrial relation system के जो जॉब रेगुलेशन है उसमें क्या आ गया, जो कोड ऑफ वर्क रूल्स हैं, वेज स्ट्रक्चर है, जॉइंट कंसल्टेशन प्रोसीजर है, ग्रीवियंस प्रोसीजर है, जो सारा ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम चल रहा है, ठीक है। लेकिन फ्लैंडर्स क्या कहता है, फ्लैंडर्स कहता है कि जो ट्रेड यूनियंस हैं, ठीक है, जो, अ, ओवरऑल एम्प्लॉइज का, अ, इंटरेस्ट जो है उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो जो ये ट्रेड यूनियंस हैं ये एक एक्सटर्नल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और जो कलेक्टिव एग्रीमेंट एक एक्सटर्नल ऑर्गेनाइजेशन जो ट्रेड यूनियन है जो एम्प्लॉइज को रिप्रेजेंट कर रही है और एम्प्लॉयर्स के बीच में अगर कोई कलेक्टिव एग्रीमेंट होता है तो वो इंटरनल रेगुलेशन के स्पेयर में नहीं आएगा, ठीक है। और ये जो एक्सटर्नल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये जो ट्रेड यूनियंस हैं, ये इनका क्या काम होगा, ये कलेक्टिव बार्गेनिंग का काम करेंगी जो किसी भी इंडस्ट्रियल रिलेशन सिस्टम के लिए सेंटर में आती हैं। ऑलराइट, सो वो क्या करके ले आया फ्लैंडर्स, अल्टीमेटली क्या किया उसने, उसने जो ये कलेक्टिव बार्गेनिंग की जो अप्रोच है ना, इसको सेंटर में ला करके रख दिया इंडस्ट्रियल रिलेशन अप्रोच के, जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही अंदर चल रहा है। ऑर्गेनाइजेशन ने अपना ग्रीवियंस प्रोसीजर बना लिया, ऑर्गेनाइजेशन ने अपना सारा स्ट्रक्चर बना लिया, ठीक है, वो सब इंटरनल है, लेकिन एक्सटर्नल क्या है, ट्रेड यूनियन, और ये सेंटर के अंदर है, ठीक है। तो ऑक्सफोर्ड अप्रोच को अगर मैं रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता हूं एक फॉर्म ऑफ इक्वेशन में, तो मेरा ये इक्वेशन बनता है R is equal to F और R is equal to F function C, ठीक है। आर इसके अंदर क्या आ जाता है, rules governing the industrial relations, और फंक्शन बी क्या है, कलेक्टिव बार्गेनिंग, और फंक्शन सी क्या है, conflict resolve through collective bargaining. So collective bargaining जो ट्रेड यूनियन करेगी उसको यहां पर सेंटर के अंदर रखा गया है। अब देखो क्वेश्चंस किस तरह से फ्रेम हो सकते हैं। वंस अगेन ऑक्सफोर्ड अप्रोच किसने दी, या ये इक्वेशन जो है ये कौन सी अप्रोच को रिप्रेजेंट करती है, आपको ये इक्वेशन दे देंगे R is equal to F B, all right, और आपको, अ, पूरा लिख देंगे R is equal to F B, where F is, uh, where B R is basically the rules governing inter, uh, industrial relations and B is collective bargaining. So which of the following approaches of industrial repre-, uh, represent, uh, industrial relations is represented through this equation? सीधा सवाल पूछ लेंगे, और ये सारे सवाल हमने आपके MCQ based जो कोर्स है उसके अंदर कवर किए हैं। ऑल राइट, चलो अब ऑक्सफोर्ड अप्रोच के क्रिटिक्स क्या कहते हैं। ऑक्सफोर्ड अप्रोच के क्रिटिक्स कहते हैं कि भैया बहुत नैरो सी अप्रोच है, ठीक है, कोई ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव फ्रेमवर्क नहीं देती है इंडस्ट्रियल रिलेशंस और इंडस्ट्रियल रिलेशन में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको स्टडी करने के लिए। ये क्रिटिक्स क्या कहते हैं कि ये जो अप्रोच है इसका सारे का सारा फोकस जो है वो कलेक्टिव बार्गेनिंग के ऊपर है, ठीक है, जिसको ये as a political process treat करती है। इनसफिशिएंट वेटेज दी गई है डीपर इन्फ्लुएंसेस को जो आपके रूल्स को डिटरमाइन करते हैं। Institutional and power factors are viewed as paramount importance, ठीक है, जबकि जो आपके technology, market, status of parties, ideology, इन सब के बारे में इसमें कोई बात ही यहाँ पर नहीं की गई है। तो मेन बात यहाँ पर जो है कलेक्टिव बार्गेनिंग की की गई है, जहां पर ट्रेड यूनियन और एम्प्लॉयर बैठ करके बात कर रहे हैं in a political process. All right, Next is your industrial sociology approach. इसके अंदर जो हमारे पास मेन नेम निकल कर आता है that is your G Margerison, okay, who was a industrial sociologist. And इनका व्यू क्या था कि कोई भी जो Industrial Relation है उसका कोर जो है वो है कंफ्लिक्ट, ठीक है। किसी भी अगर आप Industrial Relation की पढ़ाई करना चाहते हो या Industrial Relation को समझना चाहते हो तो आपको कंफ्लिक्ट समझना पड़ेगा, ठीक है। सो मार्गरिसन ने क्या आर्ग्यू किया कि जो कंफ्लिक्ट है वो बेसिक कंसेप्ट है Industrial Relation का, ओके, और ये ही बेसिक स्टडी बननी चाहिए Industrial Relation की। इस ऑथर ने क्या क्रिटिसाइज किया कि जो पहले की अप्रोचेज है Industrial Relation की, जिनका ज्यादा फोकस किस चीज के ऊपर है कि इंडस्ट्रियल कंफ्लिक्ट को रेजोल्यूशन रिजॉल्व कैसे करें, उनका इस चीज के ऊपर फोकस नहीं है कि वो ये देखें कि ये इंडस्ट्रियल कंफ्लिक्ट का जनरेशन कैसे हुआ, ये जनरेट कैसे हुआ, ठीक है। तो हमें चेक क्या करना है कि कंफ्लिक्ट जनरेट कैसे हुआ। जो मार्गरेसन की इंडस्ट्रियल सोशियोलॉजी अप्रोच कहती है वो क्या कहती है कि भैया देखो सबसे मेन जो है वही आपका जो है कंफ्लिक्ट है, और कंफ्लिक्ट को समझना बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है। अगर आप कंफ्लिक्ट को नहीं समझोगे तो आप Industrial Relation को नहीं समझ सकते। Okay, with the consequences of industrial dispute then on their causes. जो प्रीवियस अप्रोचेज हैं वो देखते हैं कि क्या कारण थे जिनसे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट हुआ, कॉन्सिक्वेंसेज, सॉरी, क्या कॉन्सिक्वेंसेज है जिससे इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के क्या नुकसान हुए, क्या फायदे हुए, पर वो ये नहीं देखते कि, कि क्या कॉजेज हैं। अगर हम कॉजेज को समझ लेंगे, ठीक है, हम कंफ्लिक्ट के रीजन को समझ लेंगे, then will be better able to understand the industrial relation. ये आपकी इंडस्ट्रियल सोशियोलॉजी अप्रोच जो है वो कहती है इन शॉर्ट, ठीक है। According to this school of thought there are two major conceptual levels of industrial relations. One is intra plant level. Intra plant level में तो क्या हो गया, आपके जो कंफ्लिक्ट हैं वो प्लांट लेवल पर ही हो रहे हैं, जैसे आपके सिचुएशनल फैक्टर्स हो गए, जॉब कंटेंट से रिलेटेड, वर्क टास्क से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, इंटरेक्शन फैक्टर से रिलेटेड। तो इन सब कारणों से रिलेटेड जो कंफ्लिक्ट होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव, या तो आपने टास्क को अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, या फिर आप जो बेनिफिट्स हैं, जो पर्क्स हैं उसको अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे। स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल में आपकी हायरार्की प्रॉपर नहीं है जिसकी वजह से कंफ्लिक्ट अराइज हो रहे हैं, या फिर ह्यूमन रिलेशन, जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में लोग काम कर रहे हैं उनमें ह्यूमन जो है कंफ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। दूसरे कंफ्लिक्ट, ये वाले जो कंफ्लिक्ट्स होते हैं इसको आप कलेक्टिव बार्गेनिंग से रिजॉल्व कर सकते हो, ठीक है। स्ट्रक्चरल एनालिसिस से रिजॉल्व कर सकते हो कि भाई क्या स्ट्रक्चर के अंदर प्रॉब्लम है। सोशियो टेक्नोलॉजी टेक्निकल सिस्टम और मैन मैनेजमेंट एनालिसिस से इनको आप रिजॉल्व कर सकते हो। सेकेंड लेवल आ जाते हैं जो आपके फर्म के बाहर के कंफ्लिक्ट्स हैं, ठीक है, और ये आपके इंट्रा ऑर्गेनाइजेशनल लेवल की वजह से कंफ्लिक्ट नहीं अराइज हो रहे, ये बाहर के एनवायरनमेंट की वजह से कंफ्लिक्ट अराइज हो रहे हैं, ठीक है। तो इन कंफ्लिक्ट्स को स्टडी करना भी जरूरी है कि इनमें ऑर्गेनाइजेशन क्या रोल प्ले कर सकती है और थर्ड पार्टीज जो ट्रेड यूनियंस हैं या गवर्नमेंट्स हैं वो क्या जो है इसमें एक्शन ले सकती हैं। तो basically crux industrial sociology approach का क्या निकल के आता है कि industrial relation should be studied in the context of conflict. Alright, so this is the ultimate conclusion.
So all right guys, this was our Oxford approach and industrial sociology approach. इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेल के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर इसमें डिटेल में आप जाओगे तो इसमें आपको पूरे पूरे थीसिस मिल जाएंगे, तो उसमें पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है। अपने को जितना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उतना अपने ने कर लिया है। ऑलराइट, फिर भी कोई डाउट हो you can always, uh, comment it. Alright, I will see you in the next video. Till then all the best and bye bye.